दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल में kinemaster वीडियो एडिटर यूज कर रहे हैं और जब आप अपने kinemaster वीडियो एडिटर में कोई वीडियो एडिट करते हो तो वो kinemaster बीच में ही एग्जिट हो जाता है, या फिर जब आप अपने kinemaster वीडियो एडिटर में कोई वीडियो एडिट करके एक्सपोर्ट करते हो यानी कि सेव करते हो तो वो बीच में ही स्टक हो जाता है, बीच में ही रुक जाता है, तो उसको किस तरीके से रिजॉल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में इसी का सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से ऐसी जानकारी रेगुलर पाने के लिए तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों, अपना kinemaster वीडियो एडिटर ओपन कर लीजिए। तो मैंने ये ओपन कर लिया है और उसके बाद ये जो सेटिंग है इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद डिवाइस कैपेबिलिटी पर सेलेक्ट कर दीजिए और उसके बाद ये जो राइट टॉप में तीन पैरेलल डॉट्स है इस पर क्लिक करके रन एनालिसिस नाउ पर क्लिक कर दीजिएगा और उसके बाद रन एनालिसिस प्रोसेस पे क्लिक कर दीजिएगा। तो ये जो है hardware performance analysis in progress ये स्टार्ट हो जाएगा आपका। और जैसे ही ये कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कीजिएगा और उसके बाद आप कोई भी वीडियो इसमें एडिट कीजिएगा या फिर किसी भी वीडियो को आप एक्सपोर्ट या सेव करोगे तो ये बीच में स्टक नहीं होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूँ। ये जो प्रोग्रेस है ये आ, अभी चल रहा है हमारे इस kinemaster वीडियो एडिटर का। तो दोस्तों, ये जो प्रोग्रेस है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेते हैं। तो मोबाइल हमारा रीस्टार्ट हो चुका है। अब मैं kinemaster वीडियो एडिटर ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद इसमें यहाँ पे एक वीडियो हमने एडिट की है, ये आप देख सकते हो। तो इसको हम एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो इस वीडियो को एक्सपोर्ट होने में पहले प्रॉब्लम हो रही थी हमको, और अगर आपका ये वीडियो एडिटर से एग्जिट भी हो रहा है तो जो आपने यहाँ पे हार्डवेयर एनालिसिस कंप्लीट किया है, प्रोग्रेस वो आपने कंप्लीट किया है, उससे वो प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो जाएगी। तो मैं इसको एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। और अगर आप फुल एच डी में करना चाहते हो तो फुल एच डी में कर सकते हो, अगर क्यू एच डी में करना चाहते हो क्यू एच डी आप कर सकते हो, जिसमें भी आप करना चाहते हो उसमें आप कर सकते हो। तो मैं इसमें इसको कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ एक्सपोर्टिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और कुछ देर में ही ये हमारी ये जो वीडियो है ये कंप्लीट एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, जो हमारी वीडियो है वो एक्सपोर्ट हो चुकी है। अब हम इसको प्ले करके देख लेते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल पार्टी पे। दोस्तों, कोरोना काल की वजह से ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन के डॉक्यूमेंट्स को बनवाने में।
तो इस तरीके से है दोस्तों, इस तरीके से आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी और ये जो इशू है ये आपका इशू दूर हो गया होगा, चाहे kinemaster वीडियो एडिटर एग्जिट का इशू हो या फिर वीडियो एक्सपोर्ट या सेव होने का इशू हो, वो दूर हो गया होगा आपका। उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कुछ भी आप पूछना चाहते हैं इस वीडियो के रिगार्डिंग तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और कुछ और आपको जानकारी चाहिए वो भी आप बता दीजिएगा। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से ऐसी ही जानकारी रेगुलर पाने के लिए तो अपना जीमेल अकाउंट लॉगिन करने के बाद सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करेंगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फ़ायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।